हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइब कोरोना के संकर्मन के फैलाव को रोकने के लिए जरूरी है कि लोग घरों में रहें कई लोगों ने खुद को पिछले दिनों में एकांत में रखा है इस आशंका में कि हो सकता है संकर्मन उन तक पहुचा हो और उनसे संकर्मन आगे ना फैले इसलिए उन्होंने खुद को एकांत में रखा कोरिंटीन किया और ऐसे ही लोगों में से एक हैं संजे सिंग से जानते हैं कि कैसे इन्होंने खुद को एकांत में रखा और एकांत में रहने का अनुभव क्या था लोगों से यह क्या कहना चाहते हैं जी आप आंदोलन से जुड़े रहे हैं और जब आपने ट्वीट किया कि मैं एकांद में रख रहा हूं लोगों को आपके दोस्तों नहीं ये पूछना शुरू किया कि आप खुद को एकांद में रख कैसे पाएंगे आप तो पूरे दिन बाहर रहने वाले लोग हैं तो कैसे आपने चौदा दिन खुद को एकांद में रखा क्या एक्सपीरियंस रहा आपका और आप लोगों को क्या कहना चाहते हैं क्योंकि ये बड़ा जरूरी है कि लोग घर में रहे हैं देखे मैं समझता हूं कि जब से मैं समझदार हुआ हूं तब से लेके आज तक पहली बार चौदा दिन तक मैं अपने गेट के बाहर नहीं निकला प्रद्दिन सैक्रों लोगों से मिलता था जैसे आप कह रहे हैं बिल्कुल सही है सैक्रों किलो मीटर का सफर करता था एक एक दिन में मैंने 500-600 किलो मीटर क भी सफर किया है तो ये बहुत मुस्किल था अपने आपको एक जगें चोड़ा दिन तक रखना लेकिन मुझे लगता है कि अगर लोग इस बात का संक़र ले लें कि जिस प्रकार की महा मारी ए जिस प्रकार का संक़्ट पूरी दुनिया में आज फैला है, इसको रोकने का एक मातर तरीका है, इस कोरोना वायरिस पर जीत का एक मात्र तरीका है कि आप अपने आपको ज़्यादा से ज़्यादा अलग रखें लॉक्डाउन का नियमों का पालन करें तो मुस्किल नहीं है आप अपने समय मैं मानता हूं कि बहुत सारी दुस्वारियां आएंगी बहुत सारी तकलीफें आएंगी और उस बर्क के लिए जो रोज कमाता है रोज खाता है हमने देखा कि मजदूर भारी संख्या में बाहर भी निकले लेकिन इसके साथ साथ अगर आप जो महामारी है अगर आप जो बीमारी है उसकी तुलना बरतमान के कस्ट से करेंगे तो वो उसके आगे बहुत कम है आज अमे लाख लोगों तक ये बीमारी पहुँच चुकी है साथ हजार लोगों ने अपनी जान गवाई है तो अगर हिंदुस्तान के अंदर ये महामारी 135 करोन के देश में फैलती है तो इसके बहुत गंभीर पढ़डाम हम सब को भुगतने पड़ सकते हैं तो तातकालिक तोर पे इस्टिटूप से कस्ट पहुंच रहा है लोगों को दिक्कते आ रही हैं लेकिन हमको लागडाउन का पालन करना ही होगा इसके अलामा कोई दूसरा रास्ता हमारे पास नहीं है का 14 दिन का एकांतवास पूरा हुआ तो क्या एक्सपीरिंस रहा आपका कैसे आपने खुद को बंद रखा थोड़ा यह बता ही ताकि लोग लोग भी उसको फॉलो कर सके देखें मैं तो जादा तर मोबाइल पे मौजूद रहा और लोगों के फोन भी आते थे तो उनकी जो सुखारासन आप देख रहे हैं कि यह इसमें लोगों ने सही हो किया आप सुखारासन भी माटा जा रहा है प्रियास यह रहता था कि ज्यादा से ज्यादा नियूज मैं देखने की कोशिस करता था उसमें अपने आपको इंगेज रखता था कि पूरी दुनिया में इस वक्त कोरोना संकट से निपटने के लिए चल क्या रहा है टीवी चैनल्स देखता था कि उसमें डॉक्टर्स की सला क्या है या सरकारें किस तरह से काम कर रही है दिली की सरकार केजरिवाल जी ने किस किस तरह के कदम उठाए वो डिली अपडेट होते रहते थे हम लोग और परदान मंत्री जी किस तरह से कदम उठा रहे हैं सरकारे क्या कर रही है और जो देखने को मिला वो ये देखने को मिला कि दुनिया में जिन देशों ने लागडाउन का उलंगन किया जिन देशों ने अपने देश में लागडाउन लागू करने में विलंब किया वो चाहे अमेरिका हो वो चाहे इटली हो वो चाहे फ्रांस हो वो चाहे जर्मनी हो वो चाहे ब्रिटेन हो आज वो भारी संकट में फस गए इसलिए अगर हमारी सरकार ने प्रदान मंत्री जी ने ही डिकठा करें बहादरी इस बात की है कि आप घर में अपने आपको रखकर खुद को भी परिवार को भी और बाकी समाज को इस देश को कैसे इस महा मारी के संकट से बचा सकते हैं ये कैसी लडाई है ये कैसा युद्ध है जो आप घर में रहके जीत सकते हैं जो आप अपने आपको अलग रखके लॉक्डवन के नियमों का पालन करके कर सकते हैं जो पूरी दुनिया आज इस संकट का सामना कर रही है वो इस वज़े से कि उन देशों ने लोक्डवन के नियमों का पालण करने में श् install कि लगाने में विलंग किया है इस दौरान क्या डर भी लगा, थालांकि आप स्वस्त हैं, संगर्मन नहीं हूँ आपको लेकिन किया डर था किसी प्रकार का, और क्या घर में भी किसी से आप संपर्क में नहीं हूरे हैं? देखे मुझे लगता है कि एफ दरने से तो काम चलता नहीं है। इससे कोई इनकार नहीं कर सकता लेकिन दूसरी तरफ इससे बचने का भी तरीका जो सामने आ रहा है तो अगर ये भी देखने को मिल रहा है कि इसमें बहुत संख्या में, भारी संख्या में ऐसे लोग हैं जिनके अंदर कोरोणा संकट से अगर वो पीडिद भी हैं तो वो अपने आपको सुरक्षित रख पा रहे हैं अगर हिंदुस्तान की आप बात करें तो यहां पर एज फैक्टर वाली बात नहीं चल रही है जो आखड़े अब तक आये हैं उसमें जो युवा वर्ग है वो भी हिंदुस्तान में बाकी देसों में बुढ़े लोग इसकी अब तो स्वस्थ है तो लोगों की मदद के लिए जहां जो जाना पड़ा अब जैसे एक खाने के पैकेट बन रहे हैं या रासन सुखा रासन बन रहा है तो इसको बाटने के लिए कहीं कहीं पर जाना पड़ेगा लेकिन सोशल डिस्टैंसिंग और लॉक्डाउन के जो नि अंसद संजय सिंग ने और इन्हों ने तो खुद को सेल्फ कॉरेंटीन किया था और बता रहे हैं कि किस तरीके से पालन किया सोशल डिस्टैंसिंग का और यह एतियात जरूरी है अपील भी किये हैं लोगों से कि यह लड़ाई हम घर में रहकर ही जीत सकते हैं एहम बात यह है कि अब संजय सिंग का एकान तो वास जो है वो कॉरेंटीन पीरिड खतम हो चुका है स्वस्त हैं और साथी साथ अब इनके घर में ही एक तरीके से रिलीफ कैंप एक तरीके से इनका घर बन गया है कच्चा अनाज चावल डाल आटा नमक तेल आदी पैक किया जा रहा है औ आप घरों में रहें और साथी साथ मदद करें उन लोगों की जिनके पास भोजन नहीं है क्यामरमन सुंदर के साथ जैनेंदर एबीपी न्यूज दिल्ली क्याम दिस टिंग ज़ 1958 जुरेश जलए narratives दिल् hogत जब। उजरभों में बिल विमार नहीं है क्या है कि वे उताव कि ये ज़ Gridत spacecraft आवर है क्या रहें है उब।